आप सब लोग अच्छे होंगे तो आज हमें बात करनी थी डियू के सलेबस के बारे में तो सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि मेरा नाम राकिश पातर है और मैं अपना अकैडमी पर पढ़ा रहा हूं पिछले अक्टूबर 2019 से तो अभी हमारा जो डियू का जो कोर्स है वो ल हैं बिल्कुल आप लोग आईए वहाँ पर और उस कोर्स का बिल्कुल फाइदा उठाइए आप लोग जैसे की देख पा रहे हैं यह जो है यह कोर्स है अपना डियू ब्ह और स्यू सीटी के लिए यह एक कोर्स जो है यह हमारा 17 फैब से स्टार्ट होगा ही यह वाला कोर्स साथ की साथ चल रहा है यह यह बताँ और यह वी साथ के साथ चल रहा है हो चूपी है और यह देख सकते हैं को कि यह उड़ा क्लासिज जो हमारी होती है जो प्रीयो खोती है क्यों तो यह आप बिल्कुल देख सकते हो फ़ीयो को nhấtष पैसा देने के ज़ूराइच नहीं है यह देकि उर भी वीडियो आएंगी जैसे टाइम से जलेगा कि यह तो ये काफी वीडियोज आप देख सकते हैं, इनके अंदर आपको कुछ ना कुछ कोई अच्छ अच्छ टोपिक मिल जाएंगे, अच्छ अच्छ जो आपके exam related questions हैं, वो मिल जाएंगे, तो आप बिल्कुल इसको देख सकते हो, अगर मेरी profile आप देखोगे, तो इस तरह की कोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगे, तो इस तरह से कुछ मेरी profile है, ये watch minutes वगएरा है, और followers वगएरा है ये, तो आज हमें बात करनी थी, DU के syllabus के बारे में, DU को आज हमारा syllabus रहेगा, उसके अंदर, वही इन ओर्गैनिक और हमारी जो physical chemistry है, वो उसके अंदर आए और सारी काफी सारी बाते की थी, कि seats के अलावा वही क्या-क्या उसके अंदर है, उसकी exam date क्या है, registration date क्या है, तो एक बार और फिर मैं, अगर आप लोग चाहते हैं, तो एक बार और मैं बता देता हूं, registration date वगया, registration date जो रहेंगी वही, जो registration date जो है, वो अमारी 2-2 31 मार्च तक रहेंगी, रेजिस्टर कर सकते हों, आप लोग 2020 के लिए, 2020 की बात कर रहे हैं, admit card जो है, वो admit card आपके 30 अपरेल तक आ जाएंगे, थोड़ी writing खराब हो गया है, तो writing पर मत जाना, ठीक है, exam की date होगी भाई, अभी fix नहीं आई है exam की date, तो लेकिन time फिर भी कम ही है, 2-9 जो June है, यह tentative date होती है, इस date के बीच में कभी भी हो सकता है, first week में ही होता है mostly, तो इसके अंदर हमारी exam हो जाएगा, और 20 दिन के अंदर अंदर, 20 से 25 दिन के अंदर अंदर result आ जाएगा, मतलब result की जो date है, 25 June है, 25 June को आपका result आपके सामने होगा, और फिर अपने admission चलेंगे, admission बगएरा चलेंगे, और बाकी सब कचों चलेंगे, cutoff की अगर हम बात करें, cutoff जो हमारी पिछले साल जो रही थी, cutoff हमारी general की unreserved की अगर बात की जाए, तो 222 के करीब रही थी, OBC के अगर बात की जाए, तो उनकी 194 के करीब करीब हमारी cutoff रही थी OBC की, SC की 138 के around, और ST की 100, और जो EWS थी, economically weaker section जो नई category अभी कुछ टाइम पहले ही आई है, उसकी 218 जो cutoff थी हमारी, ठीक है, तो आप ये मानके चलिए, अगर secure बिल्कुल आपको रहना है, तो 230 प्लस जो marks होगी, वो एक secure score होगा, अगर आप general की बात करें, तो मतलब बिल्कुल purely secure तो नहीं कह सकते है, लेगिन हाँ, 230 marks are good, 100 जो question होते हैं, हमें पता है इसका pattern की, भई, computer based exam होता है, 100 इसके अंदर total हमारे questions होगे, 100 questions हर question, 4 marks का होगा, negative marking होगी भई, बिल्कुल होगी इसके अंदर, ठीक है, एक number negative marking का कटेगा, total 4 marks का होगा, और eligibility आपको पता है, 55% कम से कम BSC के अंदर होने चाहिए, at least BSC के अंदर होने चाहिए, और BSC के अंदर 2 math paper होने चाहिए भई, दो math paper आपने दिये हो, ये बिल्कुल होना चाहिए, हाँ 12th में जरूरी नहीं आपके पास math हो, ना हो कोई compulsory नहीं है 12th वाला, तो अभी बात करते हैं, कि वही इसके अंदर क्या कुछ हमारा marking criteria रहता है, क्या कुछ syllabus रहता है, तो ये कुछ जो BSC वाला जो आपका syllabus होगा, जो BSC में आपने पढ़ा होगा, वही इसका syllabus होगा, वही इसका syllabus होगा, वही इसलेबाई रहता है इसका, कि जो BSC के अंदर आप लोग पढ़ेंगे, वैसा ही कुछ इसका syllabus रहेगा, जो भी सारा BSC में पढ़ागा वो आ जाएगा अपके तो इसको ये थोड़ा सा jam से अलग होगा jam से अलग इसलिए क्योंकि jam जो होता हमें deeply पढ़ना होता है jam को हम deeply पढ़ते हैं लेकिन इसमें इतना deeply नहीं पूछा जाता है इसमें एक type से overview कह सकते हो और इतना deeply नहीं पूछते हैं ये और जो है एक टाइप से और वी कह सकते हो आप एक टाइप से कह सकते हो basics जो है basic सवाल जो है वो ज़्यादा पूछे जाते हैं इनके अंदर जैसे अब हमने कल भी बात की थी वैसे थोड़ी बहुत मत कल भी आप लोगों को बता रहा था कि वही questions के जो टाइप रहते हैं हमारे अगर physical chemistry की हम बात करें तो जैसे solid state वगएरा हो गए इन में कितना कितना क्या कुछ रहता है अगर syllabus आप देखना चाहो तो ये कुछ हमारा syllabus है अगर इसकी बात करें inorganic chemistry तो इसके अंदर यह आ जाएंगे main group elements जो है वही रहते हैं में ग्रूप element ही है यह जो प्रियोडिसिटी है में ग्रूप element वालों में ही आ जाता है जो सिंपल जो नॉर्मल वाली है तो यह पढ़ना हमें atomic structure पढ़ना है थोड़ा atomic structure तो ना भी पढ़ो तो इतना ज़्यादा दिकत नहीं होगा क्योंकि इससे कम ही पुछा जाता है तो जहां तक बात है periodic periodicity की periodicity बिल्कुल भई periodicity trends जो है बिल्कुल आने चाहिए जैसे effective nuclear charge का क्या trend रहता है screening effects later rule वगएरा यह nuclear charge atomic और ionic radii का क्या trend रहता आने जिसन enthalpy क्या रहती है electron affinity क्या रहेगी trends सारे trends आपको पता होने चाहिए सब trends पता होंगे तो trend पे एक question लगबग लगबग आ ही जाता है फिर आता हमारा chemical bonding के बारे में chemical bonding बिल्कुल भई chemical bonding पूछा जाता है काफी बार पूछा गया है और काफी बार अब भी बार बार पूछा जाएगा chemical bonding में ionic bond से related जो भी है वो पूछा जाएगा बही कितने टाइप के आयन होते है साइज इफेक्ट क्या रहेगा radius रहेगा रहेगा रूल जो हमारा radius रहेगा रहेगा रूल है पैकिंग आयन है crystal वो बॉर्ण लेंड equation है बॉर्ण हेवर साइकल बिल्कुल important है बॉर्ण हेवर साइकल लैटिस एनर्जी वेगारा यह बहुत important है इनको बिल्कुल पढ़ता पढ़ना आप लोगोंने अच्छी तरह से कोवलेंट बॉंड की अगर हम बात करेंगे तो lds जो होगा लूज डॉट स्क्टर होगा वैलेंस बॉंड थियोरी होगी यह hybridization जो हमारी होगी तो यह सारे बेंट रूल वगरा यह सब आपको पढ़ना है और यह जो polyatomic जो molecule होंगे और diatomic molecule होंगे इनके एमोटी डायग्राम पूछे जाते हैं बहुत पार पूछे गए हैं तो वह बिल्कुल आप लोग कर लेना वैलेंस चैल जो है formal charge है formal charge भी पूछा गया है वही formal charge के बारे में भी पूछा जाता काफी तो इसको भी आप लोगों को बिल्कुल अपना ध्यान से पढ़ना है जलना है और मेटालिक बॉंड है इसके बारे में भी आप लोगों को बिल्कुल अपना पढ़ना है ठीक है इसके बाद अगर हम आए इस चे अगला टोपिक हमारा होगा ये तो बहुँ जो प्रैक्तिकल वाले आ गए फीजिकल चैमिस्टर ये तो फर्स्ट एर की बात है क्योंकि जो हमारा भी स्वेमस्ट का जो पूछे जायेंगे तो वो first semester के syllabus की बात थी अगर हम physical chemistry का first semester का ही syllabus देखे तो गैसे state के बारे में बिल्कुल आप से पूछा जाएगा इसके अंदर क्या क्या पूछा जाएगा आप लोग अगर important है अगर आप लोग कहो तो Maxwell distribution है ये काफी बार पूछा जाता है इसके यूज पूछे जाते हैं वह regular velocities के बारे में इसको कैसे हमें detect करना है इनको कैसे मेजर करना evaluate करना है यह degree of freedom यह भी काफी बार पूछा गया है behavior real gases का कैसा behavior रहता है उसके बारे में आपको जैड के बारे में वेंट यह जो हमारे boil temperature है वेंडर वाल equation है यह सब कुछ आपको पढ़ना पढ़ेगा अगर state के बारे में पढ़ना है solid state के बारे में पढ़ना है million indices यह बिल्कुल important topic है million indices वगएरा ठीक है ब्रेक्स लो हो गया हमारा previous latest हो गया तो यह और जो हमारा seven crystal system हो गया यह बिल्कुल पढ़ने आपको यह कई बार पूछा जाता है बहुत बार ठीक है और diffraction pattern के बारे में पढ़ important है ionic equilibrium के अगर हम बात करें degree of ionization पूछा जाता बही ज्यादातर बहुत बार और ionization of weak acid की pH scale पूछा जाता है common ion effect पूछा जाता है बही और क्या का इसमें यह dissociation constant के बारे में पूछा जाता बिल्कुल बही degree of hydrolysis पूछा जाता pH अलब-अलब salt के लिए और buffer के लिए यह बहुत important है बही इसके अंदर salt के लिए और buffer के लिए pH बिल्कुल पूछा जाता है कई बार पूछा भी गया है तो इसको बिल्कुल आप लोगों को कर लेना है अगर कर लोगी तो बिल्कुल आपका selection की पूरे पूरे chances आपके यहाँ पे रहेंगे तो यह यहाँ पर क्या रहे गया हमारा सायद ठीक है यह तो हो गया हमारा तो अगर हम बात करें semester 2 के अंदर organic की अगर हम बात करें और गैनिक में भई hybridization बिल्कुल पढ़ना है और गैनिक में भी पढ़ना है chemical bonding में भी पढ़ना है hybridization तो ठीक है इनकी shape के बारे में पढ़ना है electronic displacement के बारे में यह जो भी effect होते हैं इसके जो common होगे हमारे electromagnetic inductive resonance में जो मेरे एक effect है यह यह तो आप लोग 12 में भी पढ़के ही आए हो और BSC में भी बिल्कुल पढ़ोगे आप लोग तो यह सारे इसके अंदर हमारे पहले जो चेक्टर है जो general organic chemistry है उसके बारे में पढ़ना हमें बिल्कुल GOC में यह आएगा addition है, elimination है, substitution बगैरा हो ग परना है, कहां चला गया, सेमेस्टर 2 की बात चल रही थी है, isomerism बिल्कुल important topic है, बिल्कुल पूछा जाता है, इसे एक दो एक दो question हमेशा पूछा जाता है, इसे इतना नहीं पूछा जाता है, इसे इतना नहीं पूछा जाता है, सही बताऊं तो, यह sin anti और ez notation से पूछा जाता है, CIP rules पूछा जाता है, ठीक है, geometrical isomerge में से पूछा जाता है, optical isomergem की अगर मैं बात करूँ, specific rotation की बात करूँ, यह पूछा जाता है, dye stereomus, dl और rs designation के बारे में पूछा जाता है, ठीक है, अगर मैं बात करूँ, यह geoc के अंदर ही आएगा, carbon carbon sigma bond वगएरा, woods fatigue, यह naming reaction वगएरा हो जाएंगी, यह हमारी naming reaction आप लोग को चांट लेनी है, यह अलग से, तो woods reaction है, जो woods fatigue हो गई, यह सारी जो reactions है, यह आपकी naming reaction के अंदर आएंगी, तो carbon carbon pie bond है, इसमें भी अपनी E1-E2 अगरा है, शेट्जव, hopman elimination हो गया, electrophilic addition हो गया, marconic ups हो गया, 1214 addition reaction हो गया, यह सारी आपको एक बार overview ले ले लेना है, ताकि इन में भी आपक कोई भी नंबर ना कटे, और आप लोग नंबर अपना secure करके अपनी rank secure कर सकें, ठीक है, साइक्लो अलकेन, confirmation अलकेन, यह अमारे analysis के, इसमें bear strain theory पढ़ लेना, chair board twist तो ही आपको आती होंगी, यह इतना नहीं पूछा जाता है, फिर भी relative stability के बारे में पढ़ लेना, इसकी जो aromatic hydrocarbon है, इन में से huckle rule आपको पता ही होगा, बिल्कुल आता होगा, फ्राइडल क्राफ्ट alkylation जो है, नाइट्रेशन, सल्फोनेशन अपनी, इलेक्ट्रोफिलिक substitution reaction जो है, वो सारी आपको पढ़नी है, directing effect बिल्कुल पूछा जाता है, कई बार पूछा गया है, directing effect को आप बि physical chemistry 2, मतलब second semester की ही यह physical chemistry है, बता दूँ मैं भी DU से ही हूँ भई, DU से graduate हूँ मैं, तो इसके अंदर आपको thermodynamics के अंदर, आपको क्या-क्या पढ़ना है, thermo का अंदर भई, coronet cycle पढ़ना एक तो, बिल्कुल important है, अगर देखा जाए, तो यहाँ पे मिलेगा आपको कहीं पे, इक भी partition law, Gibson, जो Gibbs free energy है, वो पढ़ लेना बिल्कुल, ठीक है, इसके अंदर नी दिया होगा, अगले semester के अंदर दिया होगा, और entropy calculation बगएरा है, वो भी बिल्कुल आप लोगों को पढ़नी है, वो बहुत important है भई, ठीक है, इसमें अंदर दिया भी होगा, कुछना Maxwell relation होगे ये बिल्कुल पढ़नी है वह equation, शारी की सारी, ये बहुत काम की equation है, ये आप लोग अगर पढ़ोगे, तो बिल्कुल आपके लिए अच्छा रहेगा, थर्ड़ा की जो statement वगएरा है, ये तो थोड़ा सा basic सा ही हो गया, इतना भी basic नहीं पूछा जाता है, थोड़ा सा तो धंका थोड़ा सा मतलब लेवल वो रखते हैं, अगर chemical equilibrium equilibrium की बात करूँ, equivalent constant जो हमारा है, calculation equilibrium की, वो हमाएं अपना क्या है, पूछा जाता है कई बार, ठीक है, इसके अंदर degree of dissociation पूछा जाता है, equilibrium constant के जो calculation है, वो पूछा जाता है, गिस free energy reaction की ये पूछा जाएगा बिल्कुल, ली चैटलियर प्रिंसिपल से हमेशा question आया है, हमेशा question आता है, और पूरे पूरे chances रहते हैं कि ली चैटलियर से वो question आपका पूछे ही पूछे, तो ली चैटलियर को बिल्कुल ध्यान से आप लोगों करना है, अगर इसकी ब आते हैं, तो इसलिए इसको बिल्कुल ध्यान से करना बहुत important topic है, इसके अंदर क्या क्या पढ़ोगा, आप radio activity पढ़ लेना, solution और को लिगेटिव के radio activity करा हम सुरी, राउट्सला बगारा पढ़ लेना, जो इनके रिलेटिव लोगरिंग वेपर प्रेसर की वो पढ़ लेना, ये application इनकी पढ़ लेना, मोलर मास बगारा नोर्मल जो है, dissociated solution की, जो हमारी applications हैं, वो बिल्कुल पढ़ लेना, वही तीन से चार question आते हैं, अगर इन तिनों, इनक बही, metallurgy है, metallurgy हमारा अभी चलेगा, एक दिन का class होगा हमारा, बिल्कुल अभी ये जो course हमारा चल रहा है, इस course के अंदर, एक दिन का class होगा हमारा, metallurgy का, इस course के अंदर, जहां तक है, मुझे इसी course के अंदर होगा, देख के बता देता हूँ, आप लोगों को, आप लोग ये classes तभी देख पाएंगे, जब आपने पे किया होगा, metallurgy की class बिल्कुल भाई, 17th Feb को, 8 बजे हमारी metallurgy की class होगी, तो बिल्कुल बहुत ही exam point of view से ये important है, हमारा metallurgy, तो बिल्कुल इसको अपना ज्यान से कर लेना, ये जो bore process है, electrolytic process है, purification बगरा है, mons process, zone refining बगरा, ये बिल्कुल important है, एलिंगम diagram, भई, एलिंगम diagram बड़े important है, पूछे जाते हैं, हर बार इन से कुछ ना कुछ एकाद एकाद question, पूछा जाता है, और S-Block और P-Block है, S-Block और P-Block में पूछा जाता है, इनके trends पूछे जाते हैं, P-Block हमारा, वैसे हो गया है, होने ही वाला है, मतलब, नहीं आज सायद complete हो चुका, वो 4 बजे की class में, अब जो P-Block होगा, वो हमारा दुबारा जो होगा, वो नए course के अंदर होगा, तो उसमें ज्यादा practice होगी वैसे तो, ठीक है, और जो S-Block है, S-Block के अंदर आप लोग, ये बही, जो इनकी हमारी, जो क्या बोलता है, trends रहते हैं वो होती है, इनके complex जो रहेंगे, इनके structure रहेंगे, उनके बारे में हम बात करेंगे, P-Block है, P-Block भी हमारा trends बगरा होगे, इनकी जो oxy acids बगरा होगे, इनके बारे में, सारव के बारे में हम बात करेंगे, 13-18 गुरूप तक हम सब की बाते करेंगे, इनके oxides और oxy acids बहु पूछा जाएगा और जो असेट्स के बारे में भाई और इनकी बिल्कुल स्ट्रक्चर बगारा सब पूछा जाएगा ठीक है कलैथरेट बगारा जो भी है आप लोग देख पाएंगे कि अगर आप एक्जाम में बैटेंगे तो जैम के अंदर पूछे गए थे chemical bonding में हमने आट बज, जैप रिख थी याँ और अगला पार्ट अगया थर्ड सेमेस्तर की बात करें आशिए मेकायल है के प्रोडक्ट है, वो पूछे जाते हैं, जो हमारी रियक्शन से मेकेनिजम है, बेंजाइन मेकेनिजम वगरा हो गया, ऐसे नई यार हो गया, ये पूछे जाते हैं, अराइल के अंदर, बही ग्रिगनार रियेजन्ट, और्गेनोमेटलिक कमपाउंड्स के अंदर भी इसका पूछा जाता है, और यहां भी इसके पूछा जाता है, अलकोल, फिनोर, इतर की बात करूँ, बही, ब्लैंक रिडक्षन bubble blank reduction पुछा जाता है कई बार पुछा गया है ऐक्सिरेशन डायोल का यह टेट्र आसिटेट पिनाकोल पिनाकोल रियारेंज्चमेंट बिल्कुल बहुत इंपोर्टन है पिनाकोल पिनाकोल रीयारेंजचमेंट इनको भी आक Naming reaction के अंदर जो है लिख सकते हो फिनोल की अगर हम बात करें इसमें रियारेंजमेंट और नेमिंग तो आप लोग करके ही चलिए ठीक है तो यह जो अपना ओफिजियल साइट से यह सारा से लेवस आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं वैसे बेसी के अंदर आप लोग पढ़ भी रहे हैं तो ज्यादा इसमें ट के बच्चे हैं उन्होंने तो सारा यह पढ़ा ही होगा जो बीसी ओनर्स केमिस्टी वाले बच्चे हैं उनका तो सेलेबस ही उनी का यह सेलेबस है तो बाकी जो दूसरी यूनिवर्सिटीज के उनको घबराने की जुरत नहीं है आप लोगों नहीं यह भी यह लगबग सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने का लिए अगर यह जाएंगी ठीक है कर्टियस री रियर्इज्मेट बड़ी इंपोर्टेंट है डिकमें और रीफोर्मश की यह इंपोर्टेंट है तो इसको भी बिल्कुल अपने ज्यान से करना है और आगे आगे बढ़ना है फिजिकल केमिस्ट्री थर्ड ठीक है फेज इकलिविब्रिया की अगर हम बात करेंगे तो फेज इकलिविब्रिया के अंदर हमें पढ़ना है यह बाई क्लोशेस क्लेपरन इक्वेशन यह गिप्स फेज रूल नोन रेक्टिव के लिए यह इंपोर्टेंट है और फेज डियाग्राम वगेरा तो एक बार देख लेना बिल्कुल देखने में क्या जाता है अच्छा रहेगा एक्जाम में पस जाता है यह कई बार गिप्स है यह तो मस्ट वाली इक्वेशन है यह तो थीक है एक्ट्रोकेमिकल सेल के बारे में पढ़ लेना इलेक्ट्रो मोटीफ फोर्ष मेजरमेंट निर्ट्रस्ट्रिक वेशन हमारी स्टेंडर्ड एलेक्ट्रोड के लिए और यह पी-एच्वालिउज हमारी हाइड्रोजन का यूज़ करके इन सब के बारे में आपको बिल्कुल पढ़ना है एक्टिविटी कोफिशेट की डेटर्मिनेशन के बारे में पढ़ना है ट्रांसफेरंस नंबर के बारे में बिल्कुल पढ़ना है आप लोग को ठीक है सर्फेस कमिस्ट्री के अंदर ज्यादा तो नहीं लिए लेंगवर और फ्रेडलिक जो है इसो थम्स है इनके बारे में एक बार इनको देख लेना और इसको बीटी को देख लेना ठीक है वह मोर्दन इनफ होगा आपके लिए से मेस्टर 4 के अगर अंदर हम आएं कोडिनेशन कमेस्ट्री में बई बिल्कुल वर्नर थुरे अभी थोड़ी दिर पहले भी मैंने आपको बताया था वर्नर इंदर ही वर्नर थूरी पड़के जाना बहुत अच्छी वी बी टी हमें पढ़के जानी है लगबग लगबग जो है जे टी डी जोन टेलर जो डिस्टॉर्शन है यह पढ़ना है बिल्कुल यह सारी चीजें लगबग आपको पढ़के जानी है नॉमनकलेचर भी पूछा जाता है चिले टिफेक्ट बगारा इतना नहीं पूछा जाता है ठीक है ट्रांजिशन एलिमेंट भई यही कोडिनेसन के अंदर ही ट्रांजिशन एलिमेंट अमारा कम्प्लीट हो जेगा लेटीमर डायग्राम देख लेना एक बार कोई ज्यादा डिफरेंस निया पर नैंतेनोड और एक्टेनोड में ज़्यादा कुछ देखने की जुरुत नहीं है अगर देखना चाहो तो ये एक बार छोटा सा थोड़ा सा देख सकते हो लेकिन यह कंप्लीट हो जाएगा हमारा वैसे ही न तो इसको ज़्यादा बाव देने की जुरुरुत नहीं है इसको सारिन कवर हो जाएंगा है यह उसी के अन्दर के लिए बात करें के अंदर हर अगर हम बात करें यह बहुत है यह उसके बाद आपको आयोनिक प्रोड़क्ट वाटर का यह देख लेना थोड़ा सा यह और ज्यादा कुछ इसमें पढ़ने की जुरत नहीं है इसकी Transparence Number की जो है ये बिल्कुल Determination बिल्कुल भई इसको ये Important है इसको बिल्कुल पढ़ लेना Chemical Kinetics की अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर जो है Chemical Kinetics के अंदर हम पढ़ेंगे Kinetic Theory जो है गैसिज की वो पढ़ लेना ठीक है और Parallel Reaction पढ़ लेना Opposing Reaction, Steady State Approximation बगारा पढ़ लेना और Collision Theory बगारा तो रहने देना Lindenman Mechanism एक बार देख लेना ज़्यादा कुछ इसमें इतना घुशने की जुरुत नहीं है लेकिन हाँ Chemical Kinetics से भई रेटला पुछा जाता है जैसे रेटला को पढ़ना है बिल्कुल आपने थ्योरी जो है इसकी इससे रिलेटिड उन थ्योरी को एक बार देख लेना Complex जो Reaction है ये बिल्कुल Important है भई रेटला और Complex Reaction इससे 2-3 Question ही जाता जाता नहीं मतलब 2-3 Question लगबग पूछे जाते हैं रेटला से हमारे जो थ्योरी है करेटिक जो Complex Reaction है इन से लगबग पूछा जाता है ये Catalyst तो भई सारे एक बार देख लेना बिल्कुल पढ़ लेना और वीव ले लेना इनका फोटो केमिस्ट्री के अगर हम बात करें फोटो केमिस्ट्री के अंदर आपको पढ़ना है फोटो केमिस्ट्री के अंदर ये पढ़ देना भई आप यह अमारा कहां गया यह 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 फोटो सेंस्ट्री स्टेट्स यह कैमिल उनसेंस ठीक है इसका ज्यादा वो नहीं है अपना यह एक बार ओर वीव देख लेना ज्यादा कुछ इसके अंदर डीपली पढ़ने की ज़रूरत नहीं है ठीक है एक बार इसका ओर वीव ले लेना वो more than enough होगा सेमेस्टर फाइव पर आगे हम सेमेस्टर फाइव में अमीनो एसिट्स में वही भई जुविट्रा आयन बिल्गूल पढ़ लेना पीके वैल्यू पढ़ लेना आईजो एलेक्ट्रिक पॉइंट और एलेक्ट्रोफोर्वसिस पढ़ लेना ठीक है एन प्रोटेक्टिंग सी प को एंजाइम और को फेक्टर इसको पढ़ना आपने ज्यान से लिपिट्स के अंदर कुछनी आईटी नंबर और रिवर्जन और रैंसीडिटी पढ़ देना शैपनिफिकेशन वैल्यू पढ़ देना बस इससे ज्यादा पढ़ने की इसमें जरुरूर्वत नहीं है कॉंसेप्ट अनर्जी और बायो सिस्टम इसको ज्यादा कुछ नहीं भाई एनडी एफएडी यह देख लेना एक बार और वीव ले ले लेना इसका क्रैब साइकल बगरा ठीक है और फार्मासिटिकल कंपाउंड्स बगरा इसमें देख लेना थोड़ा बहुत थोड़ा बह हमारे पूछे जाते हैं जैसे जीरो पॉइंट एनर्जी हो गया प्रोबैबिलिटी डिस्ट्रिब्यूशन फंक्षन हो गया लोडल प्रोपरिटीज हीजन हीजनबर्ग अंसर्ट्रेंटी तो यह तो आप लोगों को पता ही है कि वही इस टाइप से हमारे यह इन टोपिक मे कारे में पढ़ देना थोड़ा सा अपना यह स्क्रोडिंग रिक्वेशन पढ़ देना मैनि एलेक्ट्रों एटम्स के लिए जिए हिलियम हुआ लीथियम हुआ और इसके अंदर केमिकल बंडिंग फिर से आगया वही हमारा वही LCAOMO treatment of H2 plus यह पढ़ देना थिक है इसके अं अगर स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर अगर हम बात करें स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर भाई हम पढ़ेंगे spectroscopy के अंदर एक दो question मिज़से मिलेगा vibration, rotation, spectroscopy पढ़ लेना ये पढ़ लेना वई selection rule पढ़ लेना determination of bond length diatomic की ये पढ़ लेना थोड़ा बहुत ठीक है इसको ज्यादा degree of freedom पढ़ लेना ठीक है और ये more potential पढ़ लेना और and harmonicity ये भी पढ़ लेना raman spectroscopy में क्या पढ़ोगे अश्टोक और anti-stok lines पढ़ लेना ठीक है electronic spectroscopy में ये principal हो गया आमारा और predissociation calculation of electronic transition poleins ये पढ़ लेना nuclear के अंदर अगर हम कहें तो इसके अंदर different scales पढ़ लेना spin-spin coupling पढ़ लेना और Electron Spin Resonance Spectroscopic अंदर अगर हम बात करें तो ये थोड़ा सा इसको और वीव देख लेना इसका ज्यादा इसको डिपली पढ़ने की जुरूरत नहीं है अब semester 6 के अगर हम बात करें तो वही इसके अंदर organometallic जो compound और organometallic तो लगबग सारा ही आप लोग देख लेना ज्यादा बड़ा नहीं है इसके अंदर बड़ा दिख रहा है लेकिन इतना बड़ा नहीं है इसको लगबग आप सारे को देख सकते हो इसमें कुछ नहीं है organometallic हबारा अभी start भी होगा अभी जो हमारा organometallic chemical bonding बगरे के साथ पास बाद हमारा coordination होगा और coordination के बाद हमारा organometallic होगा organometallic तो बहुत important है इससे दो तीन एक दो क्वेस्टन ही तीन क्वेस्टन कम से कम दो से तीन क्वेस्टन इससे पूछे जाते हैं अगर बायो इन्योर्गैनिक की में बात करूं बायो इन्योर्गैनिक में आप के पंप सोडियम पोटैसियम पंप बगारा देख लेना ज्यादा देख लेना ज्यादा डीपली पढ़ने की जुरूत नहीं इसको इससे एक आद क्वेस्टन ही कभी कभार फरस्ता है ठीक है हाँ लेकिन यह बायो सिस्टम हीमोगलोबिन यह स्टोरेज ट्रास्पर और यह थोड़ा से एक पर पढ़ लेना वहीं इसमें रीजन ओफ टॉक्सिटी चिलेटिंग एजेंट्स वगएरा ठीक है सिस्प्लेटिन एजन एंटी गैंसर ड्रग यह वैसे पढ़ लेना इससे एक दो एक दो क्वेस्टन पूचा जाता जाता कु को नहीं है और्गैनिक कमस्टी की बात करें यूई स्पेक्ट्रोस्कोपी आयर और अन्मर की बात करें तो इनको भई इसमें देख लेना यह यह देख लेना इनके लिए जो है एप्लिकेशन वुड़र वुडवर्ड रूल की ठीक है यह देख लेना डिस्टिंक्शन की अई आर में स्पेक्ट्रोस्कोपी में यह वही एच बोन्दिंग को उन्जुगरेशन वगरा इवर एब्जॉप्शन वगरा ठीक है एन्मर के अंदर प्रोटोन मैगनेटिक रेजनेंस वगरा ठीक है स्पिन-प्लिंग कॉंस्टेंट वगरा यह सारा कुछ आप लोगों पढ़ लेना डाइज के अंदर क्या पढ़ोगे मौडें डॉट डाइज है एक अधाइल औरेंज वगएरा यह अमारे आपके कवर हो जाएंगा इनको कवर कर लेना बिल्कुल ठीक है इसके अंदर जिगलर नाटा पॉलिमराइजेशन बिल्कुल भई यह इसको बिल्कुल ठीक है तो इनको पढ़ लेना बिल्कुल याद से और आगे अगर हम चलें तो यह हमारा यहां तक जो सलेवस था वह लगवग पूरा हो गया है और थोड़ा बोच हमारा अगर आप लोगों को लगता है कि कम रह गया है तो एक दो और चीजे कानेटिक एनरजी के बारें बत से पड़ देना हमारी डिरेक्षोन ओव एलेक्टरकेमिकल सेल पड़ देना फेक्टर अफ्यक्टी इनोट पड़ देना इक्वीलिब्रियम consistent पड़ देना कानेटिक से भी दो-तिन क्योश्चन आते हमने बताई दिया यह तो और चेमिकलन ऊक्व देना बता दिया है आड़ प्रोसेस का थर्मो यह पढ़ लेना बिल्कुल पीयेच चैलकुलेशन का बता दिया हमने साया कब लेना एंभी प्रोटिक आयोंस भिपढ़ लेना और फीयेच कर मिक्स्चर डेलाय तो यह हमारा कुछ इसका लफ नटесть-ःच यह अब लोगों को बिल्कुल पढ़ लेना है इन सबको आपको बिल्कुल याद करना है बिल्कुल पढ़ना है अच्छे से और अगर आप लोग कि अनकेडमी का सब्सक्रिप्शन चाहते हैं तो यह मेरा अनकेडमी का रेफरल कोड है इससे आपको 10% discount मिलेगा मेरे referral code use करके आप लोग बिल्कुल 10% discount का lab उठा सकते हैं ये मेरा referral code है और ये मेरा अगर आप लोग मुझे telegram से मुझसे जुड़ना जाते है तो ये मेरा telegram का link है rp classes rkp 13 तो बिल्कुल आप लोग मुझसे rp classes rkp 13 पे telegram पे भी जूर सकते हैं ये मेरा जो discount अगर आपको लेना हो तो ये 10% discount के लिए मेरा referral code है अनकैडमी पे subscription ले और वहाँ पे मिले मुझे ये मेरी इस तरह कुछ profile होगी इस profile को आप लोग follow कर सकते हैं और हम सब धेर सारी वहाँ पे बाते करेंगे और धेर सारा हमार बातों का मतलब है हम जो हमारी इससे related जो बाते होंगी syllabus वगरा से उनके बारे में हम बात करेंगे वहाँ पे और आज के लिए मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा यहीं पर आप से भी बताईए कि ऐसा कुछ है और फ्री क्लासिज अगर आप लोगों को लगता है फ्लीब फ्री क्लासिज आप लोग देखने आईए अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो फिर आप सब्सक्रिप्शन लीजिए कम से कम एक बार जो फ्री क्लासिज वो देखने तो आज के लिए काफी है.